नमस्कार सभी साथियों को, गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं सत्येंद्र सिंह takshila_academy के डिजिटल मंच पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन करता हूं। आज हम देखने वाले हैं रेडक्लिफ रेखा के बारे में। काफ़ी दिनों से कुछ डिमांड आ रही थी कि सर आप Geography में एक टॉपिक है रेडक्लिफ रेखा के बारे में कुछ बताएं, तो हमने सोचा है कि आपको रेडक्लिफ रेखा के बारे में आज पूरा बता दिया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है रेडक्लिफ रेखा के बारे में। किसके बारे में? रेडक्लिफ रेखा के बारे में। रेडक्लिफ रेखा के बारे में सारे जो तथ्य हैं, सारे जो तथ्य हैं आज मैं आपके सामने प्रस्तुत करने वाला हूं। रेडक्लिफ रेखा, कौन सी रेखा? रेडक्लिफ रेखा के बारे में ध्यान रखना। रेडक्लिफ रेखा ये वह रेखा है जब भारत का विभाजन हुआ था तब भारत और पाकिस्तान के बीच में जो रेखा आती है उसको कहते हैं रेडक्लिफ रेखा। जिस तरह से चीन के साथ में हमारे मैकमोहन रेखा है और सारी बहुत सारी रेखाएं हैं जो आपके भारत और पाकिस्तान के बीच में है, भारत और चाइना के बीच में, भारत और अफगानिस्तान के बीच में, उसी तरह से rajasthan से एक टच करती हुई रेखा निकलती है जिसका नाम है रेडक्लिफ रेखा। कौन सी रेखा है? रेडक्लिफ रेखा। थोड़ा सा मैं इसको डार्क करके आपको बताऊंगा। ये rajasthan से, आज हम बेसिकली rajasthan के संदर्भ में बात करेंगे कि rajasthan में से ये रेखा कहाँ से निकलती है। तो ध्यान रखना, rajasthan में गंगानगर का एक डिस्ट्रिक्ट, गंगानगर का एक क्षेत्र है। कहाँ का? गंगानगर का एक क्षेत्र है जिसको हम कहते हैं कोणा गाँव। कोणा गाँव गंगानगर बीकानेर होते हुए जैसलमेर के साथ में बाउंड्री बनाती है ये। और ये जैसे जैसे जैसलमेर ख़त्म होगा इसके बाद में बाड़मेर का एक स्थान आएगा जिसका नाम है शाहगढ़। क्या? शाहगढ़। शाहगढ़, इसी का नाम है भलगांव। क्या? शाहगढ़, भलगांव या बाखासर। ठीक है, बाखासर ये गांव है, ये स्थान है आपके बाड़मेर के, जहां जाके रेडक्लिफ रेखा समाप्त हो जाती है। ठीक है, rajasthan की बात कर रहा हूं मैं। यहाँ पर मैं एक बार इसको हटा देता हूं। यहाँ पर ये कौन सा है स्थान है? ये स्थान है आपका कोणा गांव। कौन सा गांव? कोणा गांव। कोणा गांव कहाँ पर है ये? ये आपके गंगानगर में हो गया। तो देखो रेडक्लिफ रेखा, थोड़ा सा मैं डिटेल यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको कि रेडक्लिफ रेखा के बारे में। रेडक्लिफ रेखा जो है, रेडक्लिफ जो रेखा है rajasthan के कितने जिलों से निकल रही है? rajasthan के एक दो तीन चार जिलों से निकल रही है। कितने जिलों से निकल रही है? चार जिलों से निकल रही है। और सुनना, रेडक्लिफ रेखा इसका निर्धारण कब किया गया था? रेडक्लिफ रेखा का निर्धारण किया गया था सत्रह अगस्त, सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को रेडक्लिफ रेखा का निर्धारण किया गया था। किसने किया था? सर सिरिल रेडक्लिफ ने किया था। किसने? Sir Cyril, sir Cyril Radcliffe ने किया था।
रेडक्लिफ। इसी की वजह से इस रेखा का नाम क्या हो गया? रेडक्लिफ रेखा हो गया। इससे संबंधित यदि आयोग पूछे, कौन सा आयोग पूछे, रेडक्लिफ रेखा से संबंधित आयोग की बात करें तो आपका आंसर होगा सीमा आयोग। कौन सा आयोग? सीमा आयोग। यदि इससे संबंधित योजना की बात करें, किसकी बात करें? योजना की बात करें तो योजना आ जाएगी माउंट बैटन योजना। कौन सी? माउंट बैटन योजना। माउंट बैटन योजना का संबंध किससे? रेडक्लिफ रेखा से। ठीक है, अब देखो तीन चार चीजें हो गई कि इसका निर्धारण कब हुआ? सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। किसके आधार पर नामकरण हुआ? सर सिरिल रेडक्लिफ के आधार पर हुआ। ये सीमा आयोग इससे संबंधित है। और योजना आयोग कौन सा यो, कौन सी योजना के तहत हुआ था इसका बंटवारा भारत पाकिस्तान का? तो माउंटबेटन योजना के तहत। सुनना आप कि जो रेडक्लिफ रेखा है, रेडक्लिफ रेखा की भारत में कुल लंबाई पूछे तो तैंतीस दस या तैंतीस तेईस। पूरे भारत की बात करूं जहां पर आपके जम्मू कश्मीर आ जाएगा, पंजाब आ जाएगा, rajasthan आ जाएगा और गुजरात आ जाएगा, संबंध इसका रेडक्लिफ का। यदि भारत में पूछे, यदि rajasthan में पूछे तो rajasthan में संबंध है सिर्फ एक हज़ार सत्तर किलोमीटर का। कितना किलोमीटर का? एक हज़ार सत्तर किलोमीटर का। ये rajasthan से संबंधित है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर, मतलब इस पूरे की लंबाई कितनी है? इस पूरे की लंबाई की मैं बात करूँ, इस पूरे की लंबाई है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर, सिर्फ सिर्फ rajasthan के कोणा गांव से लेकर बाखासर और भलगांव तक। ठीक है, ये रेडक्लिफ रेखा के बारे में थोड़ी थोड़ी बातें हो गई। रेडक्लिफ रेखा का संबंध rajasthan, अब हम rajasthan Geography की तरफ थोड़ा सा मूव कर रहे हैं, तो रेडक्लिफ रेखा rajasthan के संदर्भ में कितने जिलों से? चार जिलों से। कहाँ से निकलती है? कोणा गांव से निकलती है, बाड़मेर तक जाती है। कोणा गांव का कौन सा स्थान, सॉरी गंगानगर कौन सा स्थान? कोणा गांव। और बाड़मेर का कौन सा स्थान? शाहगढ़िया भलगांव। ठीक है, ये रेडक्लिफ रेखा की बात होगी। अब सुनना, सर्वाधिक जो है, सर्वाधिक रेडक्लिफ रेखा किस किस के राज्य के साथ में, किस किस जिले के साथ में सीमा बनाती है, इसके बारे में आप थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। सुनना कि ये जो रेखा है, ध्यान रखना, सर्वाधिक जैसलमेर के साथ में चार सौ चौंसठ किलोमीटर बनाती है। कितनी बनाती है? चार सौ चौंसठ किलोमीटर की रेखा किसके साथ में बनाती है? जैसलमेर के साथ में। इसके बाद में आती है बाड़मेर के साथ में दो सौ अट्ठाईस। कितनी? दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर। ये सब सारी डेटा किसमें है? किलोमीटर में। फिर इसके बाद में गंगानगर के साथ में आपकी दो सौ दस किलोमीटर। कितनी? गंगानगर के साथ में आपके दो सौ दस किलोमीटर और बीकानेर के साथ में एक सौ अड़सठ किलोमीटर की सीमा रेखा बनाती है। कौन सी? रेडक्लिफ रेखा rajasthan के संदर्भ में। सुनना, इसकी एक ट्रिक मैंने आपको बताई भी थी और मैं बता देता हूँ कि इसकी एक ट्रिक है, यदि आपको इसका सीक्वेंस याद रखना है कि रेडक्लिफ रेखा पर rajasthan के बढ़ते से घटते क्रम में कौन कौन से जिले आते हैं लंबाई के फॉर्मेट में, तो ध्यान रखना इसका एक ट्रिक है, जैसे जैसे बाढ़ आई, जैसे बाढ़ आई गंगा बह गई, गंगा बह गई। तो जैसे से हो गया आपका जैसलमेर, ये रहा देखो चार सौ चौंसठ, बाढ़ से हो गया बाड़मेर, गंगा से हो गया गंगानगर, ठीक है, और बह गई से हो गया बीकानेर। तो रेडक्लिफ रेखा से संबंध रखने वाले चारों जिलों की घटते हुए क्रम में, घटते हुए क्रम में मैंने क्या बता दी, इसकी लंबाई के क्रम में रेडक्लिफ रेखा पर संबंधित जितने जिले हैं अपने rajasthan के वो मैंने आपको बता दिए। ये रेडक्लिफ रेखा के बारे में rajasthan के संदर्भ में जो तथ्य थे वो मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की है। कैसा लगा है वीडियो कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलता हूँ नए वीडियो के साथ में। जय हिंद।